और जैसा आप देख सकते हैं अब हमारा टायर फिट हो चुका है। जो भी मैंने इसमें प्रोसेस तरकीबें लगाई वो सारी कामयाब रही। ये जो है ना मेरे चैनल की सबसे अब तक बेस्ट मॉडिफिकेशन रहने वाली है। बाइक दिखाता हूँ आपको in three two one. Hi guys and welcome back to my YouTube channel. So guys इस वीडियो में हम करने वाले हैं अपनी Apache R T R one sixty four V में R T R two hundred का alloy wheel फिट। और आप देख सकते हैं हमको R T R two hundred के alloy Wheel में जो है ना डिस्क का साइज़ भी बड़ा मिलता है। जो R T R one sixty four V disc version में हमको मिलती है उसकी डिस्क का साइज़ जो है ना छोटा होता है। तो ये भी मेरी एक वजह रहने वाली है कि मैं जो है ना इस alloy Wheel को ही चूज़ कर रहा हूँ। और इसके लिए जो है ना हमको अपनी स्विंग आर्म में भी थोड़े बहुत चेंजेस करने पड़ते हैं। मेरी बाइक जो है यहाँ पर ड्रम वर्जन है। तो अभी मैं आपको अपना पिछला टायर दिखाता हूँ जो हमको ड्रम वर्जन में मिलता है अपनी बाइक में। और चेंजेस जो है मैं इसमें क्या क्या करने वाला हूँ वो आपको सारा आगे वीडियो में पता चल ही जाएगा। तो वीडियो को देखते रहिएगा एंड तक और करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए। सो गाइज अभी थोड़ी यहाँ पर बारिश स्टार्ट हो चुकी है। जैसे हम अपनी टायर की बात कर रहे थे, आप देख सकते हैं मेरी बाइक में जो है ना हमको यहाँ पर रियर टायर ड्रम में मिलता है। तो ये गुटका जो है ना मैंने यहाँ पर वेल्ड कराया है, ये लोहे का होता है। इसमें जो है ना हमारा ब्रेक का ब्रैकेट लगता है, जो हमारी पिछली ब्रेक का ब्रैकेट होता है। ये मैंने वेल्ड तब कराया था अपनी बाइक में जब मैंने अपना चेन सेट डाला था। आपने वो चेन सेट वाली वीडियो भी देख ली होगी, नहीं देखी तो एक बार जरूर देख लेना। और बाकी जो आप अभी ये हब देख पा रहे होंगे जिसमें कि हमारा चेन स्प्रॉकेट लगता है, ये भी मैं सेम ही रखने वाला हूँ। R T R one sixty drum और R T R one sixty disc version में जो है ना ये दोनों सेम ही होते हैं। और R T R two hundred का alloy Wheel लगाने के लिए मैंने अपनी स्विंग आर्म के सारे मेजरमेंट्स ले लिए हैं सभी तरीके से। और गाइज रियर अलॉय के साथ साथ हमको ये फुट आर्म भी बदलनी पड़ेगी। फुट आर्म इसलिए बदलनी पड़ेगी क्योंकि इसमें जो है ना हमको मास्टर सिलेंडर भी लगाना पड़ेगा और मास्टर सिलेंडर जो है इस वाली फुट आर्म में नहीं लगेगा। उसके लिए जो है ना हमको ये पूरा ही चेंज करना पड़ेगा क्योंकि उसमें जो है ना अलग से दो ब्रैकेट बने होते हैं जिसमें कि हमारा मास्टर सिलेंडर वाली मशीन यहाँ पर ऐसे लगती है। तो इसलिए हमको ये फुट आर्म चेंज करनी पड़ेगी। और आप देख सकते हैं मेरा टायर जो है ना यहाँ पर घिस भी चुका है बिल्कुल, इसकी ग्रिप जो है ना बिल्कुल घिस चुकी है। तो यही मैं सोच रहा था कि इसको जो है ना लगाने का अब सही टाइम है। और बाकी आप देख सकते हैं alloy Wheel की एक बार लुक, alloy Wheel काफ़ी अच्छा लग रहा है हमारा। और ये जो है ना 140 नंबर का टायर डला हुआ है इसमें, 140 70 17 ट्यूबलेस टायर है। गाइज अभी हम चलते हैं अपनी बाइक को लेकर घर और इस टायर को इंस्टॉल करते हैं। और जो भी इंस्टॉलेशन का प्रोसेस रहने वाला है वो आपके आगे वीडियो में दिखाता रहूँगा मैं। जो भी अपनी बाइक में मैं चेंजेस करने वाला हूँ वो सारा आपको वीडियो में डिटेल के साथ मिल जाएगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा। तो चलिए। सो गाइज यहाँ पर मैं अपनी बाइक घर ले आया हूँ और अब जो है मैं इसका पहले टायर रिमूव करने वाला हूँ। टायर रिमूव करने के लिए पहले मुझको ये हगर हटाना पड़ेगा। टायर को ओपन करते हैं और जो भी बैरिंग वगैरह हमारे चेंज होने वाले होंगे, क्योंकि इसके बैरिंग जो है ना हम अपनी दूसरे alloy Wheel में डालेंगे, जो हम इसमें R T R two hundred वाला alloy Wheel लगाएंगे। टायर निकालने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो मैं टायर अगर खोल रहा हूँ और यहाँ पर अपना टायर अगर खुल चुका है और अब हम खोलने जा रहे हैं इसका टायर। टायर के लिए खोलने के लिए हमको पहले रोड निकालनी पड़ेगी। ये ब्रेक शो वाले ड्रम को पकड़ कर रखती है।
और टायर अपना यहाँ पर निकल चुका है। गाइस ये रहा R T R two hundred का alloy Wheel और ये रहा अपना पुराने वाला alloy Wheel. इसके अब हम बैरिंग निकालने वाले हैं, जो ये बैरिंग लगे होते हैं। ये बैरिंग जो है इस वाले alloy Wheel में लगेंगे हमारे। और इन बैरिंग्स के बीच में एक स्पेसर भी होता है। वो स्पेसर जो है हमको अपने नए वाले R T R two hundred वाले alloy Wheel में लगाना है। जब हम इसको चोट मारेंगे तो पहले जो है हमारा नीचे वाला बैरिंग निकल जाएगा। जब हम इसको घुमाकर चोट मारेंगे तब जो है हमारा ये वाला बैरिंग निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा स्पेसर और बैरिंग भी निकल चुका है। इस बैरिंग को जो हम दोबारा से ग्रीसिंग करके डालेंगे। और ये हमारा दूसरा बैरिंग भी निकल गया। और यहाँ पर हमने अपने बैरिंग क्लीन कर लिए हैं, ये दूसरा रहा। और आपको जो है इसकी प्ले भी चेक कर लेनी है जब भी आप अपनी बाइक की कभी बैरिंग चेंज करने वाले हो, या आपका जब भी टायर खुला हो ना, अगला चाहे पिछला, तो आपको जो है ना इन बैरिंग्स की प्ले चेक कर लेनी है। इनमें प्ले नहीं होनी चाहिए, अगर प्ले होगी तो आपका टायर जो है ना वोबल करेगा चलते हुए। और ये हम अपने दूसरे वाले alloy Wheel में इस बैरिंग को फिट कर रहे हैं। और एक बैरिंग तो अपना बैठ चुका है यहाँ पर। अब हम दूसरी साइड वाला बैरिंग लगाने वाले हैं। और बैरिंग लगाने से पहले हमको ये स्पेसर डालना है इसमें, कुछ इस तरीके से। और इस वाले बैरिंग में भी हमको ग्रीस लगा लेनी है थोड़ी सी। और अपने यहाँ पर दोनों बैरिंग फिट हो चुके हैं। और बाकी अब ये कपलिंग वाली रबड़ लगाकर हमको जैसे हमने टायर निकाला था वैसे ही फिट करना है। ये हमारी कपलिंग वाली रबड़ लग गई यहाँ पर। और अब टायर फिट कर रहे हैं हम। और हाफ एक्सल हमने फिट कर लिया इसमें और मशीन हमारी ये रही। और मशीन के साथ जो हमको स्पेसर भी चाहिए, ये आर टी आर टू हंड्रेड वाला स्पेसर है। इस वाले गैप के बीच में जो है ना हमारा स्पेसर लगेगा एक। और यहाँ पर हमारा स्पेसर लग चुका है, जैसे आप देख पा रहे होंगे। स्पेसर के बाद जो हमको ये मशीन फिट करनी है। और मशीन को जो हमने इस खांचे में बिठानी है, जहाँ मैंने वेल्डिंग आपको दिखाई थी पहले। तो आ गया, आ गया। और लगभग हमारा टायर तो फिट हो ही चुका है। अब हमको ये रोड निकालनी है, ये हमारे स्विंग आर्म में जुड़ी हुई है, तो इसको निकाल लेते हैं हम। और पीछे से आपको अगर लुक दिखाऊं तो कुछ ऐसी आ रही है। और बाकी अभी जो है ना हमारा टायर घुमाते हुए थोड़ी आवाज़ कर रहा है, क्योंकि ये जो है ना ब्रेक शू नए हैं जो इसमें ब्रेक पैड्स लगे हुए हैं। और जब चलने के बाद थोड़ी गर्म होगी और घिसेंगे हमारे ब्रेक शू, आवाज़ सही हो जाएगी, क्योंकि सेटिंग बैठने में जो है ना थोड़ा टाइम लगता है। और जैसा आप देख सकते हैं अब हमारा टायर फिट हो चुका है। जो भी मैंने इसमें प्रोसेस तरकीबें लगाई वो सारी कामयाब रही। टायर का प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, आपने जैसे देखा मैंने वीडियो में आपको बताया। और टायर काफ़ी ब्रॉड लग रहा है अब, काफ़ी चौड़ा दिख रहा है पीछे से।
और गाइज़ अब हम चेंज करने वाले हैं अपनी ब्रेक आर्म और ब्रेक आर्म को हम इस आर्म के साथ रिप्लेस करेंगे। ये हमको यहाँ पर मास्टर सिलेंडर मिलता है और ये आर्म लगाना ज़रूरी है, हम इससे काम नहीं चला सकते क्योंकि इसमें जो है ना हमको डिस्क के लिए मास्टर सिलेंडर मिलता है, जो हमारी डिस्क ब्रेक होती है। तो तब तक ये काम नहीं करेगी जब तक हम इस आर्म को नहीं लगाएंगे। तो इसलिए जो है ना ये लगाना बहुत नेसेसरी थिंग है अपनी बाइक के लिए। और इस आर्म को निकालने के लिए हमको पहले एक्सल का बोल्ट लूज़ करना पड़ेगा और एक्सल को जो है ना हमको बाहर निकाल लेना है। एक्सल बाहर निकालने के बाद हमको साथ ही साथ ये बोल्ट भी निकाल लेना है। यहाँ पर एलन की लगेगी हमारी। तो पहले मैं एक्सल रिमूव करता हूँ और इस बोल्ट को भी निकाल लेता हूँ और फिर आपको अपना प्रोसेस दिखाता हूँ आगे का। और इस एक्सल को निकालने के लिए हमको इसका दूसरी साइड से ये बोल्ट लूज़ करना पड़ेगा और यहाँ पर लगेगा सत्रह एम एम का स्पैनर। आप सॉकेट भी लगा सकते हैं। पहले जो है हमको ये बोल्ट निकाल लेना है और उसके बाद जो है एक्सल परली साइड से निकलेगा। और एक्सल ठोकते वक्त आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जब आपका ये एक्सल निकल जाए, साथ ही साथ जो है ना आपको इसके अंदर एक स्क्रू ड्राइवर डाल देना है, या आप दूसरा एक्सल भी लगा सकते हैं कोई इसी साइज़ का। अगर आप ऐसा नहीं करोगे, मतलब कि इसमें जो है एक्सल नहीं लगाओगे, तो वो बुश जो है ना मिस अलाइन हो सकते हैं अपनी स्विंग आर्म से। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। और इस साइड से अपना एक्सल बाहर आ रहा है, जैसा आप देख पा रहे होंगे। देख सकते हैं मैंने यहाँ पर ये आर्म निकाल दिया है और इस स्प्रिंग को भी हमको निकाल लेना है पहले कुछ इस तरीके से। और गाइस ये आर्म निकल चुकी है और अब हम ये लगाने वाले हैं, पर लगाने से पहले हमको ये कवर चेंज करना पड़ेगा। ये हमारी बाइक के साइड वाला पैनल होता है और ये पैनल जो है हमको इसमें लगाना पड़ेगा पहले। और पैनल अपना रिप्लेस हो चुका है। अभी हम इसके बोल्ट और स्क्रू लगा रहे हैं और अभी ब्रेक स्प्रिंग लगा रहे हैं और ये लग चुका है अपना स्प्रिंग और ये कवर लग चुका है, अपनी आर्म रेडी हो चुकी है, अब लगाने जा रहे हैं हम। और एक्सल लग चुका है और अब ये एल की वाला बोल्ट लगाने जा रहे हैं। जैसे हमने एक्सल निकाला था तो अब ये नट लगा देंगे हम वापस। और यहाँ पर अपना पाइप भी फिट हो चुका है। ये मास्टर सिलेंडर वाला पाइप होता है जो हमारे कैलिपर में जाके लगता है। बाकी अभी प्रेशर बनाना रह रहा है। अभी हमको जो है ब्रेक का प्रेशर बनाना पड़ेगा इसमें ऑयल डालकर। और बोतल में हमने ऑयल डाल दिया है। ये होता है ब्रेक फ्लूइड। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे तो वहाँ से जो ऑयल निकाला जाएगा थोड़ा। एयर को जो हम अपनी ब्रेक लाइन से निकालेंगे और हमारी ब्रेक में जो है प्रेशर आ जाएगा। अभी आप देख सकते हैं लीवर जो है ना कितना नीचे जा रहा है, पर जैसे ही प्रेशर बनना पड़ेगा और ये लीवर जो है हमारा ऊपर आता रहेगा धीरे धीरे। ब्रेक का प्रेशर भी बन चुका है।
और अभी जो है हम अपनी बाइक को थोड़ा बाहर लेकर चलते हैं और बाहर जाके जो है ना आपको इसका क्लियर लुक देता हूँ एक। और गाइज़ अब मैं आ चुका हूँ बाहर अपनी बाइक को लेके और टायर देखने के लिए आप तैयार हो जाइए। ये जो है ना मेरे चैनल की सबसे अब तक बेस्ट मॉडिफिकेशन रहने वाली है। बाइक दिखाता हूँ आपको इन थ्री टू वन ये। तो आप देख सकते हैं और साइड से जो है ना लुक क्या आ रही है अपनी बाइक की। और डिस्क जो है ना, डिस्क का साइज़ अलग ही बड़ा लग रहा है। मतलब कि नॉर्मल अपाचे जो होती है ना हमारी R T R one sixty four V, उसकी डिस्क के साइज़ से जो है ना काफ़ी बड़ी डिस्क है और पीछे से देखने पर काफ़ी अच्छी लग रही है। और यहाँ पर हमारी आर्म भी फिट हो चुकी है, ये हमारा मास्टर सिलेंडर रहा। और पाइप जो है मैंने थोड़ा शॉर्ट लगाया, और पाइप मुझे नहीं पता कि ये कौन सी बाइक का है, पर मुझे को जो है ना ये पाइप शॉर्ट लेंथ में मिल गया। और गाइज अभी आपको ब्रेक अप्लाई करके दिखाता हूँ कि हमारी डिस्क कैसा काम कर रही है। तो गाइज जैसा मैंने आपको दिखाया, हमारी ब्रेक जो है ना बहुत ही बढ़िया काम कर रही है और हल्के से टैप में जो है ना हमारे टायर को रोक देती है। और बाइक थोड़ी गंदी दिख रही थी, इसलिए जो है मैंने बाइक की वॉशिंग भी करा दी ताकि वीडियो में जो है आपको बाइक साफ नज़र आए। और आप देख सकते हैं एक बार टायर क्या लग रहा है अपना, पीछे से जो है ना बाइक की क्या ही लुक आ रही है। और आपको अगर जो मैं ऐसे दिखाऊं तो आप देख सकते हैं हमारा टायर जो है ना टेल सेक्शन से पीछे जा रहा है और कुछ ऐसे, मतलब कि हमारी जो है ना शॉर्ट टेल हो गई है बाइक की। और बाकी मैंने बाइक में टेल टाइडी तो लगाई हुई है और इससे जो है ना लुक और भी एनहेंस हो गया अपनी बाइक का पीछे से देखने पर। और इस साइड से आपको बाइक दिखाऊं तो कुछ हमारी बाइक ऐसी लग रही है, आप देख सकते हैं डेंजरस लुक आ रही है साइड से बिल्कुल। R T R two hundred का alloy Wheel जो है ना अपनी वन सिक्सटी में बहुत सूट कर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। अगला alloy Wheel जो है ना इसका थोड़ा अलग है और वो जो है ना सिक्स स्पोक स्टार में है और ये है ब्लेड स्पोक्स स्टार में कह सकते हैं इसको हम ऐसा। और अगर हम ऊपर से देखते आए अपनी बाइक को नीचे की तरफ तो हमारी बाइक की कुछ लुक ऐसी दिखती है हमको। और टायर काफ़ी ब्रॉड लग रहा है, 140 सेक्शन का तो है ही ये टायर। बाकी टायर अगर मैंने इसमें लगाया नहीं, क्योंकि इतना चौड़ा टायर डालने का मतलब तो तभी बनता है कि टायर अगर हम ना ही लगाएं, क्योंकि तभी जो है ना हमारी बाइक की लुक भी बढ़ेगी। और टायर अगर अगर हमने इस टायर में भी लगा दिया तो हमारा टायर डालने का फ़ायदा ही क्या। और गाइज़ यहाँ पर जो है थोड़े बहुत मैंने सिनेमेटिक शॉट्स भी रिकॉर्ड किए हैं, तो आप उनको भी देखिए एक बार।
सो गाइज अगर आप भी ये मॉडिफिकेशन अपने बाइक पर करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको प्रोसेस दिखाया इस वीडियो में, वही सेम प्रोसेस जो है आप अपनी बाइक में भी अप्लाई कर सकते हैं अगर ये मॉडिफिकेशन आप अपनी बाइक में करना चाहते हैं। सो गाइज आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो Like Share and Subscribe जरूर कीजिएगा। शेयर तो जरूर कीजिएगा अपने फ्रेंड के साथ, और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, और बेल आइकन जो है ना जरूर से प्रेस कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा वीडियो को। तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।